हमारी स्किन बहुत ड्राई है, फ्लेकी सी हुई है, पैची सी स्किन हुई हुई है। Kryolan tv paint stick को ब्लेंड करना बहुत मुश्किल हो रहा है, ये ब्लेंड नहीं हो रही। प्लीज़ हमें बताएं कि हम इसको कैसे ब्लेंड कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमना और आप देख रहे हैं मेरा चैनल amna's tutorial. मैं आज आपको सिखाने वाली हूँ कि अगर आपकी स्किन ड्राई है, ऑयली है, कॉम्बिनेशन है, कुछ भी है, तो आप टीवी पेन स्टिक को किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के टूल्स हैं, चाहे हम उसको ब्लेंडर से अप्लाई करें, हम उसको ब्रश से अप्लाई करें, किस मेथड से अप्लाई करें कि हमारी जो स्किन है उस पर ज़बरदस्ती फ्लॉलेसली बेस बन जाए with Kryolan TV paint stick. तो वीडियो को आपने देखना है एंड तक। मैं सब कुछ आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, इन डिटेल वीडियो है, आपको कोई भी कन्फ्यूजन है सारी इस वीडियो में आपको दूर होने वाली है। तो चले करते हैं यहाँ पे हम अपनी वीडियो को स्टार्ट। टीवी पेंट स्टिक जो होती है वो एक स्टिक फॉर्म में होती है, यानी तो उसको हमें जब हम अप्लाई करते हैं ड्राई स्किन गर्ल्स के ऊपर, उनकी क्योंकि थोड़े ड्राइनेस हुई होती है, कोई पैच वगैरह पड़ा होता है, तो ये जाके वहाँ पे ना स्टिक हो जाती है, जम सी जाती है। तो हमें क्या करना है, हमें चाहिए इस तरह का कोई भी ब्यूटी ब्लेंडर जो कि वेट होना चाहिए। अब ड्राई स्किन गर्ल्स के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपका जो स्पॉन्ज है, चाहे आप ये स्पॉन्ज ले लें, चाहे आप ब्यूटी ब्लेंडर ले लें, ये होने चाहिए वेट। अगर आपकी स्किन ड्राई है, वेट स्पंज और वेट ब्यूटी ब्लेंडर से जब आप अपनी फाउंडेशन को ब्लेंड करेंगी ना, तो आप यकीन करें एक इतनी सीमलेसली ब्लेंड होगी, फ्लॉलेसली आपकी स्किन पे एडजस्ट हो जाएगी और आपकी स्किन पे बिल्कुल भी जो पैचेस वगैरह है उस पर जाके वो जमेगी नहीं। ठीक है, तो होना चाहिए सबसे पहला जो जो फर्स्ट स्टेप है उसमें आपका स्पॉन्ज या आपका जो ब्लेंडर है वो बिल्कुल वेट होना चाहिए। अच्छा, इतना अच्छे तरीके से स्क्वीज़ होना चाहिए जैसे मैंने आपको करके दिखाया, और अगर नहीं है तो आप इसको थोड़ा सा इस तरह से टॉवल के साथ मज़ीद स्क्वीज़ कर सकती हैं। वाटर ड्रॉप इसमें से नहीं होना चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। आ, मेरा ब्लेंडर देख के ना मुझे लोग कह रहे थे कि आपने कितने अरसे से ये ब्लेंडर यूज़ किया हुआ है, तो वाकई मुझे दो तीन साल हो गए इसको यूज़ करते हुए। अब मैं करने लगी हूँ इसको अप्लाई। ये जी आपकी स्टिक की कंडीशन है। अच्छा, गर्मियों में इतना प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन जो टेक्निक्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, चाहे गर्मियाँ हो चाहे सर्दियाँ हो, आप इसको इन्हीं टेक्निक्स को यूज़ करते हुए आप अपनी टीवी पेन स्टिक को लगाएंगी तो आपकी टीवी पेन स्टिक बहुत अच्छे तरीके से आपकी स्किन पे एडजस्ट हो जाएगी। तो चलें जी, यहाँ पे मैं करने लगी हूँ इसको ब्लेंड। मैं क्योंकि अपना फेस शो नहीं करती, मैं हाथ पे इसको ब्लेंड करके दिखा रही हूँ। ये वेट है। अच्छा, ये देखिए बेशक फटा हुआ है, लेकिन इसको मैं मज़ीद भी यूज़ करके आपको दिखा सकती हूँ। <laughs> अच्छा जनाब, तो हम करने लगे हैं इसको ब्लेंड। ये देख लें कितने अच्छे तरीके से ये आपके फेस पे ब्लेंड होती जाएगी होती जाएगी, लेकिन आपने इसको करना है डैबिंग मोशन में, आपने इसको रगड़ना नहीं है, खींच खींच के नहीं करना, हल्के हल्के तरीके से डैबिंग मोशन में इसको स्पंज को ब्लेंड करना है। तो आप देखेंगे आपकी स्किन पे बड़ी अच्छे तरीके से ब्लेंड हो रही है, लाइक this. बहुत ही ग्लोई सी आपकी बेस बन गई। अगर आप इसको वेट स्पॉन्ज से यूज़ करती हैं ना, आपकी स्किन पे ग्लो सा आता है ब्यूटी ब्लेंडर को यूज़ करते हुए। ट्राई कीजिएगा इसको वेट करके यूज़ करना, तो देखिएगा कि आपकी जो बेस है बहुत ही ज़बरदस्त फ्लॉलेसली सेट हो जाएगी। चाहे तो आप ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ कर सकती हैं, चाहे आप ये स्पॉन्ज यूज़ कर सकती हैं, दोनों से बहुत अच्छी ब्लेंडिंग होती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर वही कि ये दोनों वेट होने चाहिए। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट मेथड की तरफ कि आप और डिफरेंट मेथड के साथ किस तरीके से इसको यूज़ कर सकती हैं। मैं दोबारा से अप्लाई करने लगी हूँ टीवी पेंट स्टिक अपने हैंड पे, और चलते हैं अपने नेक्स्ट मेथड की तरफ। जो आपको ब्रशेज़ नीचे नज़र आ रहे हैं, इनको यूज़ करके मैं आपको दिखाऊंगी कि कितना खूबसूरती के साथ ये आपकी फाउंडेशन को ब्लेंड करते हैं।
ये इस तरह के ब्रश होते हैं जो कि फाउंडेशन ब्रश और पाउडर ब्रश भी कहलाते हैं। ये जो है बहुत ही सॉफ्टली होने चाहिए, इसके ब्रिसल बहुत सॉफ्ट होने चाहिए, मैंने आपको जैसे दिखा दिया। अच्छा, एक इस तरह के ब्रश भी मिल रहे होते हैं, लेकिन ये एप्लीकेशन ब्रश है, इससे आप फाउंडेशन को पिक करेंगी और अपने हैंड पे लगा देंगी, नॉट सॉरी फेस पे लगा देंगी, लेकिन इसे आप ब्लेंड नहीं कर सकती। आपने इसको सिर्फ एप्लीकेशन के लिए यूज़ करना है। लेकिन जो इस तरह के फाउंडेशन ब्रश है, आप ट्राई करें, इससे इतनी खूबसूरती के साथ आपकी फाउंडेशन ब्लेंड होती है कि आप यकीन ही नहीं कर सकती। मैं आपको यहाँ पे करके दिखाती हूँ, लेकिन आपका जो ब्रश है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। आप करने लगे हम इसको ब्लेंड, सर्कुलर मोशन में आपने इसको ब्लेंड करना है, सॉफ्टली हाथों से ब्लेंड करना है। तो आप देखेंगे कि आपकी स्किन पे बड़ी अच्छे से ब्लेंड हो जाएगी, चाहे आपकी स्किन ड्राई है तब भी। आपकी स्किन ड्राई है तो आपने नीचे अपनी स्किन को अच्छे से प्रेप करना है। आप देख सकती हैं एक तरफ ये ब्लेंडर से हुई हुई है और एक तरफ ये ब्रश की मदद से हुई है, दोनों ही बहुत कमाल का रिजल्ट दे रही हैं। तो ये कुछ मेथड, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं, अगर आप इनको फॉलो करती हैं तो बहुत ही फ्लॉलेसली आपकी बेस जो है वो सेट हो जाती है। अच्छा, एक कुछ इस तरह का ब्रश होता है, मैं आपको भी शो करती हूँ। ये कुछ इस तरह का ये कबूकी स्टाइल ब्रश है, इसके तरीके से इसको भी यूज़ करते हुए भी आप अपनी जो फाउंडेशन है उसको सेट कर सकती हैं इस तरह डैबिंग मोशन में। तो ये भी आपका जो है वो सॉफ्ट होना चाहिए। कबूकी ब्रश जो होते हैं, जो सॉफ्ट होते हैं, उन उनके साथ भी आप अच्छे तरीके से इनको ब्लेंड कर सकती हैं। ये थ्री ब्रशेज़ हैं जिनके साथ आप टीवी पेंट स्टिक को किसी भी फाउंडेशन को ब्लेंड करेंगी तो वो अच्छे तरीके से ब्लेंड हो जाएगी। इस तरह का जो पफ ब्रश होता है ये फाउंडेशन को ब्लेंड करने के लिए नहीं होता। ये जो होता है ये सिर्फ ड्राई प्रोडक्ट को अच्छे तरीके से ब्लेंड करता है, क्योंकि जो इसके है ना रेशे से बने हुए, इसके अंदर वो जो फाउंडेशन है वो जाके घुस जाती है, वो फिर ब्लेंड नहीं होती अच्छे तरीके से। ठीक है, अब चलते हैं, एक आपके साथ मैं शेयर करने लगी हूँ। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको चाहिए एलोवेरा जेल, आप कोई मॉइस्चराइज़र भी ले सकती हैं। उसको डायरेक्टली आप अप्लाई करेंगी अपनी ब्रश पे, जैसे कि मैं यहाँ पे बिल्कुल एक छोटा सा ड्रॉप आपने लेना है। देन आप लेंगी अपनी kryolan tv paint stick, कोई भी टीवी पेंट स्टिक भी ले सकती हैं, लेकिन क्योंकि क्रायोलॉन इज़ द बेस्ट, ठीक है। उसको अप्लाई करें आप अपने हैंड पे, जैसे कि मैं आपको अप्लाई करके दिखा रही हूँ, इसी तरह आप अप्लाई करेंगी अपनी फेस पे और उसके बाद आप इसको ब्रश की मदद से ब्लेंड करती जाएंगी। आप देखेंगे कि इतनी अच्छे तरीके से आपकी स्किन में ब्लेंड हो रही है कि आपका कमाल आपकी ब्लेंडिंग हो जाएगी, क्योंकि आपकी स्किन ड्राई है तो एलोवेरा जेल के साथ जब इसको आप मिक्स करेंगे तो एक वो क्रीमी सा टेक्सचर हो जाएगा आपकी फाउंडेशन का और बहुत सीमलेसली फ्लॉलेसली आपकी बेस सेट हो जाएगी, जैसे कि आप देख रहे हैं, और ग्लो भी आपको स्किन में महसूस हो रही है। Aloe vera gel as a primer काम करता है, तो ये आपकी स्किन पे बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड कर देता है फाउंडेशन को। ये एक हैक है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मेरे साथ आपने अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना है। चलते हैं अपने नेक्स्ट मेथड की तरफ। आप कोई भी लिक्विड फाउंडेशन भी यूज़ कर सकती हैं। इसको कैसे यूज़ करना है, एक से दो ड्रॉप आप अपनी फाउंडेशन ब्रश पे लें, आप अपने स्पॉन्ज पे भी ले सकती हैं और आप इसको डायरेक्टली भी अप्लाई कर सकती हैं। लेकिन करना कैसे है, पहले आप करेंगी टीवी पेंट स्टिक अप्लाई अपनी स्किन पे, जैसे कि मैं कर रही हूँ, और उसके बाद आप इसके ऊपर लिक्विड फाउंडेशन ऐसे भी अप्लाई कर सकती हैं और अपनी ब्रश की मदद से भी अप्लाई कर सकती हैं। अब ज़रूरी नहीं है जो फाउंडेशन मैंने ली है वही आप यूज़ करें, आप कोई भी फाउंडेशन यूज़ कर सकती हैं जो आपके पास है।
और आप उसको kryolan tv paint stick के साथ जब ब्लेंड करेंगी तो वो बहुत खूबसूरती के साथ ब्लेंड हो जाएगी। और देन आप उसके ऊपर से फिर इस ब्यूटी ब्लेंडर को यूज़ कर सकती हैं ताकि आपकी जो एक्सेस अमाउंट भी उठ जाए फेस पर से और आपकी जो ब्लेंडिंग है वो मज़ीद फ्लॉलेस हो जाए। तो ये कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स से आप मेरी देख सकती हैं, बेस किस कदर डूई और खूबसूरती के साथ ब्लेंड होती हुई नज़र आ रही है। ऐसे ही आपके फेस पर रिजल्ट आएगा। ये थे कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स जिनको फॉलो करते हुए आप परफेक्टली अपनी बेस को सेट कर सकती हैं। स्किन ड्राई भी हो तब भी आप टीवी पेन स्टिक को इजीली यूज़ कर सकती हैं। ब्रशेस को यूज़ करें, चाहे आप ब्लेंडर यूज़ करें, चाहे आप स्पॉन्ज यूज़ करें, सारे मेथड मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, तो सबको ट्राई कीजिएगा। मुझे आपने ज़रूर कमेंट करके बताना है कि आपको ये सब टिप्स एंड ट्रिक्स कैसे लगे। तो चलें आप बात करते हैं हम oily skin के लिए। स्किन के लिए जो बेस्ट मेथड है टीवी पेन स्टिक को अप्लाई करने का वो यही है कि उनका जो स्पॉन्ज है या ब्यूटी ब्लेंडर है वो बिल्कुल भी वेट नहीं होना चाहिए। जी हाँ, ये बिल्कुल ऑपोजिट मेथड है। इसमें आप बिल्कुल भी वेट यूज़ नहीं करेंगी, आप ड्राई स्पॉन्ज यूज़ करेंगी। उसकी एक रीज़न है क्योंकि आपकी स्किन ऑलरेडी मॉइस्चर जो है ऑयल प्रोड्यूस कर रही है और आप जब वेट वेट कोई भी चीज़ उसके ऊपर अप्लाई करेंगी तो वो जो फाउंडेशन के और आपकी स्किन के ऑयल के साथ जब वो वाटर मिक्स होगा तो आप जानती हैं ऑयल और वाटर अच्छे तरीके से ब्लेंड नहीं होते, तो फिर वो आपकी स्किन पे भी ब्लेंड नहीं होंगे बल्कि वो हटेंगे अपनी जगह से, ठीक है। और आपकी जो फाउंडेशन है वो थोड़ी पैची सी और अजीब सी हो जाएगी, वो रिमूव होना शुरू हो जाएगी। तो बेस्ट मेथड क्या है कि आप कोई भी स्पॉन्ज लें, कोई भी ब्लेंडर लें, लेकिन वो वेट नहीं होना चाहिए, तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपकी फाउंडेशन जो है वो सेट हो जाएगी। जी जनाब, तो ये थी मेरी वीडियो, मेरे टिप्स एंड ट्रिक्स और हैक आपको कैसे लगे मुझे कमेंट करके आपने ज़रूर बताना है भाई। मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट रहती है और बहुत ज़्यादा इंतज़ार रहता है आपके कमेंट्स का। मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, आपकी कोई भी क्वेश्चन है वहाँ पे मैं एक्टिव होती हूँ, स्टोरीज़ वगैरह पे भी और पोस्ट वगैरह भी लगा रही होती हूँ, तो आप उसको ज़रूर डेफिनेटली जाके चेक करें, देखें और मुझे कमेंट करके बताएँ। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। मैं मिलती हूँ आपको अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।